नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel super trading Praveen में। रोजाना की तरह मैं आप सबके सामने फिर से एक बेहतरीन और बढ़िया शेयर ढूंढ के लाया हूं। चलिए आपको उसके बारे में बताऊंगा। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियोस को लाइक करते रहिए, जिससे कि रोजाना आपको ऐसे ही नए नए बेहतरीन शेयरों के बारे में पता चल सके। तो आज जो मैं कंपनी आप सबके सामने लेकर आया हूं उस कंपनी का नाम है अशोक लेलैंड लिमिटेड। इस कंपनी में अभी अभी एक बड़ी खबर आई है। इस कंपनी को पाँच सौ पॉइंट सत्तानवे करोड़ का एक ऑर्डर मिला है। ये ऑर्डर इस कंपनी को पाँच सौ बावन बस सप्लाई करने के लिए मिला है। ये ऑर्डर इस कंपनी को तमिलनाडु परिवहन निगम से मिला है और इस ऑर्डर में ये कंपनी तमिलनाडु ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन को पाँच सौ बावन बसें सप्लाई करेगी। सीएलएसए एजेंसी ने भी इसका टारगेट बढ़ाकर दो सौ अड़तीस रुपए कर दिया है। चलिए अब मैं आपको आगे बताता हूँ ये कंपनी करती क्या है। ये हिंदुजा ग्रुप की कंपनी है। ये company domestic, medium and heavy commercial vehicle segments को बनाकर बेचती है। ये कंपनी इंडिया और वर्ल्ड में 50 देशों में अपने प्रोडक्ट्स बेचती है। इसका हेडक्वार्टर चेन्नई में है। पूरे इंडिया में इस कंपनी के कई ड्राइवर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स हैं और ये कंपनी अभी तक 8 लाख ड्राइवर्स को ट्रेन कर चुकी है। ये कंपनी इंडिया में सेकंड नंबर पर है कमर्शियल व्हीकल्स बनाने वाली और ट्रक्स बनाने वाली वर्ल्ड में पांचवें नंबर पर है और बस बनाने में ये कंपनी आठवें नंबर पर है वर्ल्ड में। मैं आपको और अभी से बता रहा हूं कि दिसंबर 2023 क्वार्टर का जो इसका रिजल्ट आना है वो पॉजिटिव आएगा और आप मेरे इस वीडियो को सेव कर लीजिएगा, जिससे कि आपको पता चलेगा कि मैंने आपको ये बात पहले ही बता दी थी कि इसका आने वाला क्वार्टरली रिजल्ट पॉजिटिव है और इसके आने के बाद इसके शेयर में आपको तेजी देखने को मिलेगी। अब मैं आपको इस कंपनी की एक नेगेटिव बात बता देता हूं। इस कंपनी ने पिछले तीन सालों में 5.25% की रिटर्न ऑफ इक्विटी दी है, जो कि बहुत कम है। बस इसकी एक यही एक नेगेटिव बात है। चलिए अब मैं आपको इसके फंडामेंटल्स के बारे में बताता हूं। इसका मार्केट कैप पचास हजार पांच सौ एक करोड़, PE ration तेईस पॉइंट आठ, आर ओ ई पंद्रह परसेंट और डेप्ट टू इक्विटी तीन पॉइंट सतासी है। इसके ऊपर थोड़ा सा डेप्ट है। इसके एमडी सीईओ मिस्टर शेनू अग्रवाल है और ये कंपनी 1948 में बनी थी। इसमें एफआईआईज भी लगातार अपना हिस्सा बढ़ाते जा रहे हैं। जून 2023 में एफआईआईज का स्टेक इसमें सोलह पॉइंट उनसठ परसेंट था और अब बढ़कर सितंबर 2023 में बीस पॉइंट इक्कीस परसेंट हो गया है। उन्होंने लगभग साढ़े तीन परसेंट अपना स्टेक इस कंपनी के अंदर बढ़ा दिया है। चार परसेंट से ज्यादा अपना स्टेक इसके अंदर बढ़ा दिया है। इसमें प्रमो अब मैं आपको इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बताता हूँ। इसमें प्रमोटर्स का इक्यावन पॉइंट तिरपन परसेंट, एफ आई एस का बीस पॉइंट इक्कीस परसेंट, रिटेल का तेरह पॉइंट बयालीस परसेंट, म्यूचुअल फंड्स का दस पॉइंट दस परसेंट और डी आई एस का चार पॉइंट चौहत्तर परसेंट स्टेक है।
तो इससे जुड़ी हुई ये नई खबर आई थी, इसलिए आप सबके सामने मैं इस शेयर को लेके आया हूँ। ये मेरी पर्सनल थ्योरी है, ये कोई शेयर सेल और परचेज करने की सलाह नहीं है, ना ही मैं कोई SEBI registered Financial Advisor हूँ। अगर आप sharemarket में निवेश करना चाहते हैं तो अपने Financial Advisor से पूछकर ही sharemarket में निवेश करें। sharemarket जोखिम भरी है, अगर आपको पता नहीं है कि किस शेयर पे पैसा लगाना है तो आप अपनी पूंजी भी गंवा देंगे इसमें और लॉस में चले जाएंगे। तो चलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियोस को लाइक करते रहिए, जिससे कि रोजाना आपको ऐसे ही नए नए बेहतरीन शेयरों के बारे में पता चल सके। तो अब मैं कल फिर आऊंगा आप सबके सामने फिर से एक बेहतरीन शेयर लेकर। धन्यवाद।